है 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 देखिए हम लोग आये हैं घर से निकले हैं घर के पास यह मंदीर है और हम लोग जा रहें थोड़ा जोगो पहार तरह दिखाएंगे आप लोगों को कि देखें यहां शीव मंदीर है देखिए यह हम लोग का रास्ता है और हम लोग जा रहे हैं जो वो पहाड की और जा रहे हैं तो पाँच नहीं हो जा रहे हैं तो चले जाते खिर तरब से और जादर नजदिक होता है देखिए और थोड़ी दूर है हम लोग की पहाड दिखाते हैं अप लोगों के यहां दूर से ही दिखा दे रहे हैं देखिए दूर से यह पहाड है यहीं हम लोग को चड़ना है और जा रहे हैं और देखिए हम लोग आ गए है जो पहाड के पास और यहां पर देखिए एक छोटा सा मंदिल है और यहां पर यह देखिए आखाड़ा है यह वाला यहां खाड़ा है यहां सरना पूजा होता है रामनौमी जंडा सब निकाला जाता है और आगे चली आपको दिखाते हैं अब देखिए यह पत्थर यह लोग हिला रही है बोलती है हील रहा है पत्थर को हिलाएगा तो हिलेगा ही देखिए यहां पर मंदीर है बजरेंग वाली का मंदीर है यह देखिए यह गेट है अभी खुला हुआ है यह जोगो पहाड़े हम लोगा कितना सुहाना जगह है देखिए देखिए आप सबको हम ले चलते हैं अब जोगो पहाड़ पहुच चुके हैं चलिए और यह अंदर जाने के लिए में गेट है यह वाला यह देखिए गेट है यह अंदर जाने के लिए और हम अभी गेट के पास पहुच चुके हैं और देखिए अब हम लोग बजरेंग वली के मंदिर जा रहे हैं काफी उचा है रास्ता देखिए कैसा है इसी पर हम लोग जा रहे हैं थोड़ा संभल के चलना है थोड़ी दिकत तो है भगवान का दर्शत करना है तो थोड़ा तो कश्ट उठाने ही पड़ेगा देखिए कैसा पथरीला है इसी पर चल के हम लोग जा रहे हैं अ यह ना अपलो भीब देखिए पूरा पहाड है पूरा पहाल है और यहां के द्रिस से देखिए कितना शुनदर सा सुहाना द्रिस से पूरा चारोग तरफ पेड़ पोधा लगा हुआ है और यह डूपता हुआ सूरज देखिए और यहां पर एक पहाड के उपर ही अटल विहारी किलनी खुला हुआ है पहाड के उपर में ही है यह और अब चलते हैं थोड़ा बहुत सक्रिय रास्ता है अब पहुंच चुके हैं हम लोग बजरेंग वाली के मंदिर के पास और देखिए यहां पर मंदिर आ चुके हैं हम लोग देखिए यहां पर देखिए यह पूरा जंडा लगा हुआ है रावन ओमेगा देखिए अब मंदिर के पास पहुंच चुके हैं अब गेट खोल के अंदर जाते हैं यह कि इतना सुन्दर है यह बजरेंग वाली पूरा हम आप लोगों को दिखा रहे हैं और यह घंटी जए बजरेंग वाली के मंदिर पहुंच चुके हैं यही पे हैं बजरेंग वाली और चलिए जो पहाड़ दिखाते हैं और यह अभी हम लोग मंदिर के बाहर निकल चुके हैं देखिए मंदिर के बाहर में हैं हम लोग यह रहा आपका मंदिर तरी बहर में रहे हैं चलते हैं अखाड़े की और यह दिखाते हैं अखाड़ा देखिए यह आखाड़ा है जहां पर हम लोग चाहां आ चुके हैं कि यह आखाड़ा है और यहां पर सरना पूजा होता है और आम नमी पूजा भी होती है यह परिक्र कि यह कितना संदर खाड़ा है देखिए अच्छा पहाड़ के ऊपर में ही है और खत्रा तो है लेकिन रिक्स लेके चल्व हैं यह कितना संदर यह पर पूधा लगा हुआ है तोड़ना मना है चुना है तोड़ना नहीं है अब चलते हैं हम लोग पहाड़ की ओर देखिए दोस्तों देखिए यहां पर कितना चुहा सब का बेल भी है और रास्ता देखिए कैसा है पूरा पहाड़ और पत्थर ही पत्थर है इसी में हम लग चल रहे हैं है देखिए तो देख रहा है हरे उन्था और शब देखिए यहां फोटो टो ले रहे हैं फोटो सुट कर रहे हैं देखिए शाम को मौसम अब धीरे धीरे ऐसी तरह भीड होती जाएगी उपर चलते हैं और यह है अटल बिहारी किलनिक खुला हुआ है दखिए छोड़ा से एक होस्पीटल है यहां पर काफी घर होगे पहले यहां पर घर एक भी नहीं था और हम लोग यहीं पर चले आते थे पिकनिक मनाने के लिए और यह देखिए में गेट जोगो पहाड का में गेट है यह अब हम लोग एंट्री करने जा रहे हैं और यही वगो पहाड है देखिए और यही हम लोग अभी जा रहें हैं काफी हुचा है और यह जो रास्ता है देखिए यही रास्ता है पूरा रोड़ा है रास्ता में रोडबना ही दिया गिया है पहले रोड नहीं था और आएए चलते हैं पहाड की ओर चलो बहुत अच्छा लग रहा जाने में बहुत दिन के बाद आए हुए हैं यहाँ थे देखिए यह जो बैठने के लिए बना हुआ है यह बैठने के लिए थाने थोड़ा सम बैठ जाते हैं पहले इस बना हुआ नहीं था तो यह बैठने उठने के लिए बन चुका है देखिए कितना सुन्दर जगा है जारखंट का थक चुके थे थोड़ा सो चड़ गए उपर तो थक गए थोड़ा सो बैठ जाए हैं आईए फिर चलते हैं फिर आगे जाके बैठेंगे और थोड़ा और दूर है और देखिए ये रास्ता कितना मतलब क्या बलिएगा देंजरस ही कहिएगा बच्चों के लिए तो पहले तो हम लग छोटा थे तो इसमें उतर ही जाते थे और उतर के ही उपर पहले तो सिड़ी उड़ी बना हुआ था नहीं तो हम लोग इसी तरह चड़ी जाते थे और छोटे बच्चे लोग इतना रिक्स लेके चड़ते हैं चड़ना तो नहीं चाहिए और क्या बोलिएगा अब हम लोग चलते हैं उपर की और आये दिखाते हैं आपको उपर देखिए कितना डेंजरस जगा है ये पहले हम लोग छोटा में आते थे और यहां पे गुफा भी है दिखाते हैं इतना साइड पे तो हम लोग जाएंगे नहीं क्योंकि बहुत खतरीक्स है जाना फिर थोड़ा रिक्स उठा चुके हैं यहां पे दिखाते हैं देखिए अभी हम सीड़ी से नहीं जा रहे हैं अभी पहाड तरप से ही चड़के ही जा रहे हैं देखिए कितना खतरनाक रास्ता है देखिए यहीं से हम लोग चड़ेंगे उपर सीड़ी या सीड़ी पर भी चड़के दिखाते हैं देखिए देखिए पुरा घर भर गया पहले तो घर था ही ने पुरा खेत था हम लोग खेलते खेलते चले आते थे यहीं पे और यहां पिकनिक मनाते थे ममी पापा के साथ देखिए अब हम लोग उपर जा रहे हैं है चरते हैं उपर दोड़ जाते हैं थोड़ा जल्ली पहुंच जाएंगे हमारे और ये फूल है किस चीच का फूल है कितना सुन्दर फूल है थक गए हम चरते चरते मत हो जूर थक गए और ये देखिए दोस्तों यह है ये विर्साम नगा बना हुआ है देखिए अब होड़ा एंदेखिए अब अधो कि अधी चैरा नाजहीं कि आ फोतीजिक यजिस पॉर्डव पॉर्डश में गशाओ चैरारी दारु पॉर्ड़ फिल्वर्ड़ नाज़ है यह हैं बिर्शा मुन्डा देखिए काफे उचा में हैं देखिए यहां पर तक हम लोग आ चुके हैं उचाए बहुत ज्यादा है और अब चलते हैं और उपर देखिए बिर्शा मुन्डा इस मार्क बना हुआ है और अभी हम यही पर पहुंच चुके हैं काफे उचा पर आ गये हैं बहुत खतरनाक है दोस्तों बहुत खतरनाक देखिए तुरा है इसका गहराई देखिए कितना नीचे हैं अब जब देखिए अब जब देखिए अब जब देखिए अब जब आए जो वह पहाड़ में घूमने के आज जन्वारी के महना बहुत भीड रहता है जन्वारी फर मेरें काफी लोग आते आज पिकनिक मनाते हैं यहीं पे हम लोग ही आते हैं कितना उच्छा है यह पहाड़ अब देखिए सीड़ी के वर जा रहे हैं देखिए कितना ज़ाड़ी उड़ी है यहां पे झाल